तू पवित्र है। यस लॉर्ड।
तू पवित्र है यीशु,
सब लोग मिलकर गाएंगे,
तू पवित्र है।
सब लोग अपना मुंह खोल कर गाएंगे।
तूने आशा दी और मोक्ष दिया, पापों से मुझे तूने मुक्त किया, लहू अपना बहाकर मुझे चंगा किया, लहू अपना बहाकर मुझे चंगा किया।
तू जीवित है प्रभु यीशु, तू जीवित है, तू जीवित है प्रभु यीशु, तू जीवित है।
Yes, Lord. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
तू ही मार्ग सत्य जीवन है यीशु, तू आरंभ अंत है सबका यीशु, तू ही बसता है मेरे मन में यीशु, तू ही बसता है मेरे मन में यीशु।
Yes, Lord. Yes, Prabhu. Yes, Prabhu. Yes. Yes, Lord. तू जीवित है प्रभु यीशु, तू जीवित है, तू जीवित है प्रभु यीशु, तू जीवित है।
धन्यवाद पिता परमेश्वर।
तू ही मार्ग सत्य जीवन है यीशु, तू आरंभ अंत है सबका यीशु, तू ही बसता है मेरे मन में यीशु, तू ही बसता है मेरे मन में यीशु, तू महान है यीशु, तू महान है।
तू महान है Yeshu, तू महान है, तू महान है पिता परमेश्वर।
Yes Lord, yes Prabhu, yes Lord, yes yes Prabhu, yes Prabhu ji, yes Lord, yes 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 Prabhu, yes Lord Prabhu, yes yes Lord, yes yes Prabhu, yes पिता परमेश्वर, यस यस
धन्यवाद परमेश्वर, तूने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दिया ताकि हम आशीष पाए परमेश्वर। तेरी उपस्थिति का आशीष, तेरी उपस्थिति के को महसूस कर सके परमेश्वर। हमें तूने अपने अभिषेक से भरा है परमेश्वर। यस लॉर्ड, तूने हमें पापों शापों से मुक्त किया है।
यस यस प्रभु, यस यस लॉर्ड, यस प्रभु जी, यस प्रभु, यस यस प्रभु, यस प्रभु जी, यस यस लॉर्ड, यस प्रभु जी, यस पिता परमेश्वर, धन्यवाद, यस लॉर्ड, धन्यवाद यीशु, यस प्रभु, yes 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 Lord, yes प्रभु, यस, धन्यवाद धन्यवाद, यस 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 प्रभु, यस पिता परमेश्वर, धन्यवाद धन्यवाद, हाँ धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद धन्यवाद।
तू महान है पिता, तू महान है परमेश्वर, तू महान है। तू स्वर्ग छोड़कर जमीन पर आया, तूने हमें अपने लहू से शुद्ध किया, तुम्हें श्राप पापों से मुक्त किया। हम अंगीकार करते हैं कि हम तेरे पवित्र हम तेरे पवित्र जन हैं परमेश्वर, और धन्यवाद देते हैं परमेश्वर तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में। अद्भुत शिफा है, अद्भुत शिफा है, अद्भुत शिफा है। yes Lord, न कोई पहले हुआ है न होगा, तू अंत है, तू ही आदि है। यस लॉर्ड, तू महान है, तू महान है, तू महान है परमेश्वर। यस लॉर्ड, यस लॉर्ड, धन्यवाद, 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 धन्यवाद परमेश्वर, धन्यवाद। तेरी उपस्थिति में सुख है, तेरी उपस्थिति में जीवन है, तेरी उपस्थिति में सामर्थ्य है, तेरी उपस्थिति में चंगाई है, तेरी उपस्थिति में छुटकारा है।
ओ रबा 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 रब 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 ओ रिबा रिबा रबा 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 रब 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 ओ रिबा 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 रबा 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 रबा।
धन्यवाद देते हैं परमेश्वर तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में। हालेलुया, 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 हालेलुया।
हालेलुया हालेलुया, धन्यवाद यीशु, यस प्रभु जी, यस
तू महान है, तू महान है परमेश्वर,
यस प्रभु जी,
तू महान है Yeshu, तू महान
yes Lord, Lord Prabhu, yes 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 Lord,
है। तूने मेरे लिए कोड़े खाए, तूने मेरे लिए लहू बहाया, तूने मेरे लिए
yes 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 Lord, yes परमेश्वर, yes Lord, yes Lord, yes Prabhu, yes Prabhu, yes
अपनी जान गंवाई, तूने मेरे लिए
yes Lord, yes Prabhu, yes Yes, Lord. Yes Lord, yes Lord, Hallelujah. Hallelujah.
अपनी जान गंवाई। अंगीकार करिए, अंगीकार करिए तू मेरे लिए मरा।
Hallelujah, yes Lord Prabhu,
अपना व्यक्तिगत संबंध बनाइए उससे, अपना व्यक्तिगत संबंध बनाइए कि तूने मेरे लिए जान गंवाई, तू मेरे लिए स्वर्ग से जमीन पर आया, तू मेरे लिए परमेश्वर अपने इकलौते पुत्र का बलिदान किया। यस लॉर्ड, तू महान है, तू महान है। धन्यवाद, धन्यवाद तेरे नाम के लिए, धन्यवाद कि तूने हम पर कृपा की। हम क्या थे परमेश्वर, हम क्या थे, हम उस पाप में घिरे हुए थे, दलदल की कीचड़ में थे परमेश्वर, लेकिन तूने अद्भुत प्रेम से हमें अपने गले लगाया, हमें धोया तूने, हमें शुद्ध किया और चट्टान पर स्थिर कर दिया। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया। महान है तू पिता परमेश्वर। आइए अपनी अपनी जगह पर हम बैठ जाते हैं। हालेलुया। धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया। ओ रे बलाखा हिंदो रे ममंदो। Hallelujah, hallelujah. परमेश्वर इस धरती पर आया मनुष्य का रूप धारण करके, ताकि वो बता सके कि वो आपसे कितना प्रेम करता है। परमेश्वर की हर योजनाओं में हम उसके प्रेम को देखें, परमेश्वर की चेतावनियों में हम उसके प्रेम को देखें, परमेश्वर के अनुग्रह में हम उसके प्रेम को देखें। वो महान है। और मेरे भाई, मेरी बहन, जब तक हम उसके प्रेम को नहीं देखेंगे, जब तक हम उसके प्रेम को नहीं चखेंगे, हम उसके नहीं हो पाएंगे। हमें उसका होना है। हमें संसार से परमेश्वर इसीलिए निकाल कर लाया कि हम पूरी तरीके से उससे लिपट जाएं, पूरी तरह से उससे लिपट जाएं, उसको अपना बना लें और कभी ना छोड़ने का साहस उस आशा के साथ अपने साथ रखें जो परमेश्वर ने हमें दिया है, क्योंकि उसका प्रेम महान है। हम अपने जीवन में दुखी होते हैं, हम अपने जीवन में परीक्षाओं को महसूस करते हैं। Praise the Lord. क्यों? क्योंकि हम उसके प्रेम में नहीं जी पा रहे हैं, हम उसके प्रेम को नहीं समझ पा रहे हैं। Bible कहती है कि हमें उसके प्रेम को जानना है, हमें उस प्रेम की गहराई को समझना है। उसने सृष्टि क्यों रची, उसने हमें क्यों बनाया, उसने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर क्यों भेजा, यीशु मसीह ने क्रूस पर अपना लहू क्यों बहाया, हाथों और पैरों में कीलें क्यों चुभवाई, क्यों दर्द सहा, क्यों दुख सहा, क्यों सताव सहा।
Praise the Lord. इतना दुख सहा यीशु मसीह ने कि कोई भी दुख हमारे लिए उसने नहीं छोड़ा। इतना प्रेम किया। मेरे भाई, मेरी बहन, जब तक हम उसके प्रेम को नहीं समझ पाएंगे, Bible कहती है इफिसियों तीन का उन्नीस में कि यीशु के उस प्रेम को जानो जो ज्ञान से परे है। हमें यह जीवन मिला है प्रेम के द्वारा, हमें यह बहुमूल्य जीवन मिला है उसकी कृपा के द्वारा। उसके अनुग्रह में क्या छुपा था? उसका प्रेम। Praise the Lord. उसका प्रेम छुपा हुआ था उसके अनुग्रह में, उसका प्रेम छुपा हुआ है उसके अनुग्रह में। आज भी अगर वो हमारी परीक्षा करता है, आज भी अगर वो हमें ताड़ना देता है, उस ताड़ना में भी पिता का प्रेम छुपा हुआ है। Praise the Lord. हमें उस ताड़ना को नहीं देखना है, हमें उस गुस्से को नहीं देखना है, हमें उस सताव को नहीं देखना है, हमें उस सताव में छुपे प्रेम को देखना है। जिस दिन हमने उस प्रेम को देखना शुरू कर दिया ना, आप परीक्षा में भी आनंद मनाएंगे। आप कहेंगे धन्यवाद परमेश्वर कि मैं परीक्षा में हूं। Bible कहती है याकूब एक का दो तीन चार कहता है कि धन्यवाद, जब भी तुम विभिन्न परीक्षाओं में पढ़ो तो इसे आनंद की बात समझो। Hallelujah, praise the Lord. परमेश्वर मेरी परीक्षा कर रहा है क्योंकि परमेश्वर मुझे अपने योग्य बनाना चाहता है। हेलो, आमीन। वो मुझे अपने योग्य बनाना चाहता है। वो चाहता है कि मैं उस सिंहासन पर बैठ जाऊं जहां पर यीशु विराजमान है। हेलो, वो चाहता है कि अपने पुत्र के बाजू में बैठाकर वो उस आत्मीय आत्मिक आशीषों से हमें भरना चाहता है। बहुत बड़ी बात है, हम उसके प्रेम को समझें, हम उसके प्रेम को जानें। इजरायलीज जिनके लिए परमेश्वर धरती पर उतर आया था, बहुत दुखी थे। चार सौ तीस साल तक इजरायलियों ने दुख सहा, सताव सहा, गुलामी की जिंदगी गुजारी, और परमेश्वर को दया आई और परमेश्वर ने अपने इकलौते उसने चुना उस मूसा को, और मूसा को बुलाकर उसने क्या कहा? मूसा, मैंने अपनी प्रजा के दुख को जाना है, मैंने अपनी प्रजा की दुहाई को सुना है, और इसीलिए मैं उतर आया हूं। तू जा और फिरौन से बात कर। दस विपत्तियां परमेश्वर ने डाली फिरौन के ऊपर, मिस्र पर, ताकि वो अपनी प्रजा को आजाद करवा सके। हेलो, आपको पता है दस विपत्तियों से परमेश्वर किसको बचा रहा था? इजरायलियों को, इब्रानियों को, अपनी चुनी हुई प्रजा को। दस विपत्तियों से। इजरायलियों के परिवार वहां पर थे, इब्रानियों के परिवार वहां पर थे। क्या वहां पर मूसा का परिवार था? नहीं था। मूसा का परिवार, उसकी पत्नी सिपोरा, उसके बच्चे गिरशोम और एलिएजर कहां थे? मैदान में थे, अपने ससुर इत्रो के पास। मूसा अकेला था। हेलो, मूसा अकेला था। छुटकारा किसका हो रहा था? इजरायलियों का। बंधन से कौन मुक्त हो रहे थे? इजरायलीज। दासत्व के जीवन से कौन छुटकारा पा रहे थे? इजरायलीज। लेकिन प्रेम समझ रहा था मूसा, परमेश्वर के प्रेम को देख रहा था मूसा। इजरायलीज क्यों कुड़कुड़ा रहे थे? क्योंकि उन्होंने परमेश्वर के प्रेम को नहीं देखा, उन्होंने नहीं देखा। आज हम कलीसिया आते हैं चंगाई पाने के लिए, नौकरी पाने के लिए, धंधा पाने के लिए, अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए। हम अपनी जरूरतों को पूरा पूरा जब हो जाती हैं, जब हम आशीष पाते हैं, जब चंगाई पाते हैं, हम उस चंगाई को देखते हैं। हम उस चंगाई को जो परमेश्वर ने दी है उसके द्वारा उसके प्रेम को नहीं देखते, इसके लिए हम उसके बन नहीं पाते। जब फिर दोबारा चंगाई आती है, जब दोबारा बीमारी आती है, हम फिर निराश हो जाते हैं। अगर जो आपको आशीष मिली है उसमें आप परमेश्वर के प्रेम को देखेंगे ना मेरे भाई, तो आप अंदर से बलवंत होंगे।
फिर कोई भी परीक्षा, कोई भी बीमारी आपको आजमाइश में नहीं ला सकती है। Praise the Lord. फिर आप कहेंगे मेरा पिता मेरे साथ है। मूसा क्या बोल रहा था? मूसा कहता है पिता मुझे अपना चेहरा दिखा दे, मैं तुझे देखना चाहता हूं। तकरीबन पच्चीस लाख लोग थे उसके पास, जिनके पास हीरे जवाहरात सोने की कमी नहीं थी। वो मूसा को अपना अगुवा मानते थे। मूसा के पीछे पच्चीस लाख लोग, इतने चमत्कार मूसा के द्वारा परमेश्वर ने किए। लेकिन क्योंकि मूसा परमेश्वर के प्रेम को जान चुका था, वो कहता प्रभु मुझे अपने शक अपनी चेहरा दिखा दे, अगर तू मेरे साथ नहीं है तो मुझे आगे नहीं जाना है, अगर तू मेरे साथ नहीं है तो मुझे ये जीवन नहीं चाहिए, ये सुख नहीं चाहिए, क्योंकि तू मेरे साथ नहीं है। क्या मूसा ने कुछ मांगा? क्या मूसा ने अपने बच्चों के लिए मांगा कि पिता परमेश्वर मेरे दो बच्चे हैं, गिरशोम और एलिएजर, उनको याजक बना दे, उनको स्थान दे दे, थोड़ा सा सोना उनको दे दे, थोड़े से लोग उसके पीछे डाल दे, मेरी पत्नी है सिपोरा। मांगा उसने? नहीं मांगा। क्यों नहीं मांगा? क्योंकि जो उसे मिला था ना, वो सारी चीजों से बहुत ऊपर था। Praise the Lord. उसे कौन मिला था? परमेश्वर। वो किससे बातें करता था? परमेश्वर से। वो चालीस दिन चालीस रात बादल के अंदर परमेश्वर की अभिषेक में चलता था। उसे भूख नहीं लगती थी क्योंकि परमेश्वर का अभिषेक उसे सामर्थ्य देता था। हेलो, उसने कुछ उसने कहा कुछ नहीं चाहिए मुझे, तू मिल गया है मुझे, क्योंकि परमेश्वर के प्रेम को उसने समझा। हमारे अंदर सबसे बड़ी कमी है कि हम परमेश्वर के प्रेम को नहीं जान रहे। प्रार्थना में लिखा है पौलुस ने कि यीशु के उस प्रेम को जान सकें जो ज्ञान से परे है, हमें ऐसी बुद्धि दे, हमारी आत्मा को ऐसा बलवंत कर कि मैं यीशु के उस प्रेम को जान सकूं जो ज्ञान से परे है।
आमीन। इजरायली क्या सोच रहे थे कि परमेश्वर ने हमें विपत्तियों से बचाया है, न्याय किया है, वो न्यायी है। वो परमेश्वर में न्यायी देख रहे थे, वो परमेश्वर को प्रेमी नहीं देख रहे थे। इसलिए जब परमेश्वर मूसा के संग आता था और सीनै पर्वत पर जब उतरता था, जब बातें करता था, तो सारी इजरायली दूर से खड़े होकर देखते थे परमेश्वर क्या बात कर रहा है, करीब नहीं जा पा रहे थे। Praise the Lord. क्योंकि वो न्यायी के रूप में देख रहे थे। हमें उसने छुड़ाया, ये तो उसका कर्तव्य था, वो तो परमेश्वर है, हमें छुड़ाएगा। आज अगर हम इसलिए चाहते हैं और अगर हम ये सोचते हैं कि परमेश्वर ने हमें नौकरी दी है, वो तो परमेश्वर ने देगा। नहीं मेरी बहन, आप नहीं जानते कि परमेश्वर कितना प्रेम करता है आपसे। उसने आपको पाने के लिए अपने इकलौते पुत्र का बलिदान कर दिया। उसने आपको पवित्र ठहराने के लिए अपने इकलौते पुत्र को पाप ठहरा दिया, पाप बना दिया। दूसरा कुरिन्थियन पांच का इक्कीस, वो पाप से अनजान था। कौन? यीशु मसीह। उसे नहीं पता था पाप किसे कहते हैं, उसे नहीं पता था पाप क्या होता है, यीशु को नहीं पता था। वो पवित्र था, था इसलिए वो मरियम की कोख में आया। Praise the Lord. उसे नहीं पता था, वो पाप से अनजान था। क्या कहता है वचन?
जो पाप से अज्ञात था उसी को उसने हमारे लिए पाप ठहराया कि हम उसमें होकर परमेश्वर की धार्मिकता बन जाए।
हाँ, उस आमीन। क्यों उसने यीशु मसीह को पाप ठहराया? ताकि हम उसकी पवित्रता ले लें, ताकि उसकी पवित्रता हमको मिल जाए। अगर साधारण से शब्दों में आप समझेंगे इस वचन को, उसने उसको पाप क्यों बनाया? हमारा पाप उसको दिया और उसकी पवित्रता हमको दी। यही तो है क्रूस का आदान प्रदान, यही तो क्रूस से हमको मिलता है। जब हम अपने पाप को देते हैं तो परमेश्वर की धार्मिकता हमें मिलती है।
आमीन। लेकिन उस धार्मिकता की हमें कदर करनी है कि हमें क्या मिला है। आमीन। हमें क्रूस से क्या मिला है? हमें वो पवित्रता मिली है। क्यों मिली है? क्योंकि परमेश्वर ने हमसे प्रेम किया। यूहन्ना तीन का सोलह क्या कहता है? क्योंकि परमेश्वर ने हमसे प्रेम किया। क्यों उसने चुना? क्योंकि प्रेम किया। क्यों बचाया? क्योंकि प्रेम किया। क्यों शुद्ध किया? क्योंकि प्रेम किया। क्यों अपना पुत्र बनाया? क्योंकि प्रेम किया। हेलो, यूहन्ना तीन का सोलह क्या कहता है?
क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा,
जगत से ऐसा प्रेम रखा। आमीन।
आमीन,
वो जगत जो उसे भूल गया था, वो जगत जो परमेश्वर को नहीं जानता है, वो जगत जो मूर्ति पूजा करता है, वो जगत जो शैतान के अंदर है, जो शैतान की पूजा करता है, उस जगत से परमेश्वर ने ऐसा प्रेम किया। आगे,
कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया।
आमीन, हालेलुया।
हालेलुया।
ऐसा वैसा प्रेम नहीं किया। Praise the Lord. हम परमेश्वर से कैसा प्रेम करते हैं कि हमको नौकरी दे, हमको धंधा दे, हमको पैसा दे। वो हमसे कैसा प्रेम करता है कि वो अपना इकलौता पुत्र दे रहा है। हेलो, आप उस प्रेम को समझे। उस यीशु को पवित्रता के साथ इस धरती पर लाकर उसने यीशु की पवित्रता हमको दे दी और हमें क्या बनाया? अपना पुत्र। हमें क्या बनाया?
अपना पुत्र।
उसका उत्तराधिकार बनाया।
यस।
यह है उसका पुत्र। पहला पतरस एक का तीन, क्या बनाया उसने? अपना पुत्र बनाया, उत्तराधिकार दिया, हमें वो आशा दी जो अमिट है। जल्दी पढ़ो बेटा।
हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो, जिसने यीशु मसीह के मरे हुओं में से जी उठने के द्वारा अपनी बड़ी दया से हमें जीवित आशा के लिए नया जन्म दिया।
हाँ। हाँ, आमीन। बड़ी आशा, बड़ी कृपा से, इतनी कृपा कि आप उस कृपा को आंक ही नहीं सकते, आप उसकी कृपा को जांच नहीं सकते, तोल नहीं सकते, आप उसके अनुग्रह को तोल नहीं सकते, आप उसके प्रेम को तोल नहीं सकते। अपार अनुग्रह, बड़ी कृपा के द्वारा हमें आशा दी।
Hallelujah,
Praise the Lord. ताकि हमारा जो उत्तराधिकार है वो स्वर्ग में रखा हुआ है और वो अमिट है, निष्कलंक है। हेलो, ये है उसका प्रेम। Praise the Lord. तो हमें ये नहीं देखना है कि हमें परमेश्वर ने क्या दिया है या क्या देने वाला है। हमें ये देखना है कि परमेश्वर हमें क्या दे चुका है,
हालेलुया।
हमें क्या दे चुका है। दो हजार साल पहले परमेश्वर अपने इकलौते पुत्र के द्वारा हमें क्या दे चुका है। क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपने इकलौते पुत्र को दे दिया, ताकि जो कोई विश्वास करे वो नाश ना हो बल्कि अनंत काल का जीवन पाए। यह है प्रेम। इसलिए मेरे भाई, उस प्रेम को हमें जांचना है, उस प्रेम को हमें जानना है और अपने अंदर रखना है, अपने अंदर रखना है। वही प्रेम आपको शक्ति देगा, वही प्रेम आपके अंदर ज्ञान लेकर आएगा, वही प्रेम आपके अंदर ज्योति जलाएगा, वही प्रेम आपके हर सवाल का जवाब देगा। वो प्रेम, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है। पहला यूहन्ना चार का सोलह, क्योंकि परमेश्वर कौन है? बोलिए परमेश्वर, एक साथ बोलिए परमेश्वर, एक साथ बोलिए परमेश्वर प्रेम है, परमेश्वर प्रेम है। इसको कभी मत भूलिए, हमेशा याद रखिए कि परमेश्वर पर प्रेम है। हम कहते हैं परमेश्वर रचयिता है, है। परमेश्वर सामर्थी है, है। परमेश्वर अभिषिक्त है, है। लेकिन इससे ऊपर परमेश्वर प्रेम है। Praise the Lord. क्या कहता है पहला यूहन्ना चार का सोलह?
जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है उसको हम जान गए।
हाँ, आमीन।
और
जान गए आप? जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है उसे हम जान गए कि जानना ही है। आज आप यहां बैठे हुए हैं उसके प्रेम के द्वारा। भले ही आप उसको नहीं जानते, भले ही आपके पास Bible का ज्ञान नहीं है, लेकिन उसका प्रेम, परमेश्वर का प्रेम ऐसा है कि अभी भी वो आपके अंदर काम कर रहा है। भले ही आप पूरी तरीके से उस पर निर्भर नहीं है। इस कलीसिया में बहुत कम लोग हैं जो उस पर निर्भर हैं। भले ही आप उस पर पूरी तरीके से निर्भर नहीं हैं, लेकिन फिर भी परमेश्वर आपके अंदर काम कर रहा है। यह है उसका प्रेम, यह है उसकी कृपा।
हमें उसके प्रेम के करीब जाना है, हम हमें उसके प्रेम को पाना है, हमें उसके प्रेम में रहना है और बसना है। हालेलुया। तब आप किसी भी परीक्षा में आप परेशान नहीं होंगे, आप अपने आप को अकेला नहीं समझेंगे कि आज मैं अकेला हूं। नहीं, परमेश्वर मेरे साथ है, क्योंकि आप उसके प्रेम को जान गए हैं। Praise the Lord. क्योंकि दोबारा पढ़ो बेटा।
जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है उसको हम जान गए और हमें उसका विश्वास है।
हाँ हाँ हाँ,
परमेश्वर प्रेम है और जो प्रेम में बना रहता है वो परमेश्वर में बना रहता है,
प्रेम, परमेश्वर प्रेम है। जो परमेश्वर में बना रहता है परमेश्वर उसमें बना रहता है। दोबारा पढ़ो बेटा।
और जो प्रेम में बना रहता है परमेश्वर में बना रहता है और परमेश्वर उसमें बना रहता है।
जो प्रेम में बना रहता है, आप कैसे जानेंगे परमेश्वर के प्रेम को? अगर आप अपने भाई से प्रेम नहीं करते हैं तो आप परमेश्वर के प्रेम को नहीं जान पाएंगे। आपके प्रेम में स्वार्थ है। अगर आप अपने दुश्मन से प्यार करते हैं तो आप परमेश्वर के प्रेम को जान पाएंगे। इसी इसी का जो है पहला यूहन्ना चार का इक्कीस पढ़िए आप, इसी का इक्कीस पढ़िए।
उससे हमें ये आज्ञा मिली है कि जो कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है वो अपने भाई से भी प्रेम रखे।
आगे बीसवां पढ़ो।
यदि कोई कहे मैं परमेश्वर से प्रेम रखता हूँ
यदि कोई कहे कि मैं परमेश्वर से प्रेम करता हूं,
और अपने भाई से बैर रखे तो वो झूठा है, क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है प्रेम नहीं रखता तो वो परमेश्वर से भी जिसे उसने नहीं देखा प्रेम नहीं रख सकता।
Praise the Lord. अगर आप अपने भाई से जो आपको दिखता है उससे प्रेम नहीं करते, अगर आप अपने पड़ोसी से जो आपको दिखता है उससे प्रेम नहीं करते, अगर आप अपनी पत्नी से प्रेम नहीं करते जो आपको दिखती है, तो आप परमेश्वर से कैसे प्रेम कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि आपके अंदर प्रेम ही नहीं है। परमेश्वर आपके प्रेम को कैसे स्वीकारेगा अगर आप अपने मां बाप की इज्जत नहीं करते हैं, अगर आप अपने मां बाप के अंदर दोष डालते हैं, दोष ढूंढते हैं, मेरे मां बाप ने ये किया, मुझे ये नहीं दिया, मुझे वो नहीं दिया, मुझे ये नहीं दिया। आप कभी भी सफल नहीं हो सकते। जो अपने मां बाप का नहीं हुआ वो किसी का नहीं हुआ। जिसने उसे जन्म दिया, इस धरती पर लाने वाला कौन है? आपका मां बाप। हो सकता है कुछ प्रॉब्लम्स हुई होंगी आपके मां बाप के ऊपर। जब आप मां बनेंगी ना, जब आप बाप बनेंगे, तब आपको पता चलेगा कि नहीं यार, रातों को जब मेरा बच्चा रोता है मैं कैसे रात को जागता हूं, उसी तरीके से मेरे मां बाप ने भी मुझे पाला होगा। Praise the Lord. जो दिखता है अगर हम उस पर विश्वास नहीं करेंगे, जो दिखता है अगर हम उससे प्रेम नहीं करेंगे, तो जो नहीं दिखता है हम उससे कैसे प्रेम कर सकते हैं? इसी का अठारहवां क्या है कि प्रेम क्या कहता है? चार का अठारह क्या कहता है?
प्रेम में भय नहीं होता, वरन सिद्ध प्रेम भय को दूर करता कर देता है।
हाँ, प्रेम में भय नहीं होता है। अगर आपके अंदर डर है, इजरायलियों के अंदर क्या था? डर था। वो अभी भी देख रहे थे कि फिर फिरौन पीछे आ रहा है। परमेश्वर ने लाल समुद्र में फिरौन को दिखाया, उसकी सेना को दिखाया मरते हुए, लेकिन वो आजादी महसूस नहीं कर पा रहे थे। इजरायली आजादी महसूस नहीं कर पा रहे थे। वो उस दासत्व के जीवन से पूरी तरीके से निकल ही नहीं पा रहे थे। हेलो, कभी उन्हें प्यास सता रही थी, कभी उन्हें भूख सता रही थी, क्योंकि वो परमेश्वर के प्रेम में नहीं जी रहे थे। जब हम परमेश्वर के प्रेम में जिएंगे मेरे भाई, जब परमेश्वर का प्रेम हम में बना रहेगा, आपको किसी चीज की जरूरत महसूस नहीं होगी। अपने आप आपके रास्ते खुल जाएंगे। आपको पता है आपकी बुद्धि कौन बंद करता है? आप कहते हैं कि मैं बहुत अच्छा काम करता हूं, मेरी इतनी उम्र हो गई, मैंने ये भी काम किया, वो भी काम किया, यहां सफल नहीं हुआ, यहां सफल नहीं हुआ। क्यों नहीं हुए? क्योंकि आपकी बुद्धि नहीं खुली थी, आपको समझ नहीं मिली। क्यों नहीं मिली आपको समझ? क्योंकि आपके अंदर पाप था। आपका पाप आपकी बुद्धि को बंद कर देता है। आपका पाप आपकी समझ को बंद कर देता है। आपकी सोच गलत दिशा में जाती है। आप गलत संगति में आगे बढ़ने लगते हैं। आपको गलत लोग अट्रैक्ट करते हैं, आपको गलत लोग आकर्षित करते हैं।
क्यों? क्योंकि आपके अंदर पाप है, आपके अंदर पवित्रता नहीं है। जब आपके अंदर पवित्रता होगी, प्रेज़ the Lord. देखिए, लोहा को अट्रैक्ट कौन करता है? चुंबक, क्योंकि वो गुण है लोहे में, लकड़ी को तो नहीं कर सकता ना वो। Praise the Lord. इसलिए मेरी पवित्रता, परमेश्वर की पवित्रता जब मुझ में आती है तो वो पवित्रता को खींचती है। आपके अंदर पाप होगा तो पाप आपको खींचेगा। इसलिए परमेश्वर का जो प्रेम है वो आपको बुद्धि देता है, वो आपके अंदर से भय को निकालता है और विश्वास के अंदर, विश्वास को आपके अंदर डालता है। क्या है लिखा कि प्रेम में आठ अठारह पढ़िए दोबारा।
प्रेम में भय नहीं होता, वरन सिद्ध प्रेम भय को दूर कर देता है।
हाँ, सिद्ध प्रेम भय को दूर कर देता है। यूसुफ अकेला था, यूसुफ अकेला था फिरौन के पास मिस्र में, उसको गुलामी की जिंदगी वो जी रहा था। उसके पास कुछ नहीं था, सिर्फ परमेश्वर का प्रेम था। उसके पास कुछ नहीं था। उसके पास कौन सी ताकत थी? परमेश्वर के प्रेम की। उसके पास कौन सी दौलत थी? परमेश्वर के प्रेम की। इसलिए वो डगमगाया नहीं। पोतीपर की पत्नी ने उसको आजमाइश में लाने की कोशिश की, डगमगाया नहीं। बारह साल वो जेल में रहा, डगमगाया नहीं। और उसके बाद परमेश्वर ने उसे प्रधानमंत्री बनाया, क्योंकि उसके अंदर भय नहीं था। भय अगर आपके अंदर है तो आपके अंदर संदेह आएगा, आप संदेह करेंगे। आपके अंदर भय है तो आज शैतान आपके अंदर संदेह लेकर आएगा, क्या होगा तेरा, क्या होगा, कैसे तेरा भविष्य चलेगा, कैसे तू आगे बढ़ेगा, कैसे तू पाएगा, कैसे तू कुछ बनेगा। ये सवाल आपके जहन में कौन लाता है? शैतान। लेकिन अगर आपके अंदर परमेश्वर का प्रेम भय रहित है तो आपके अंदर संदेह नहीं आएगा, क्योंकि वो प्रेम आपको बताएगा परमेश्वर मेरे साथ है, मेरा अच्छा ही होगा। रोमियो आठ का अट्ठाईस का कहता है, जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं। रोमियो आठ का अट्ठाईस, ध्यान से समझिए।
हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं
हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं
उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई ही को उत्पन्न करती है।
उनके लिए सब बातें मिलकर, कोई भी बात हो, आपके जीवन में कुछ भी हो रहा है, इस क्षेत्र में जाएंगे तो आपके आप परीक्षाओं में हैं, उस क्षेत्र में जाएंगे तो सताव में हैं, कोई आपका रिश्तेदार आपसे दूर है, पति आपकी बात समझ नहीं रहा है, पत्नी आपकी बात समझ नहीं रही है, जहां काम कर रहे हैं वो लोग समझ नहीं रहे हैं, आपका बेटा आपका साथ नहीं दे रहा है, आपके रिश्तेदार आपका साथ नहीं दे रहे हैं, लेकिन वो क्या कहता है कि जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं उनके लिए सभी बातें मिलकर भलाई उत्पन्न करेंगी। Praise the Lord. क्यों भलाई उत्पन्न करेंगी? क्योंकि आप उस अंधकार में ज्योति हैं। मैं ज्योति हूं। अंधकार ज्योति को नहीं छुपा सकता, चाहे आप कितने भी अंधकार में रहें। हेलो, आपके रूम में, आपके घर में अंधकार होगा, लेकिन जहां पर आपने एक स्विच ऑन किया ज्योति का, अंधकार भाग जाएगा। आपके रूम में रात को अंधकार होता है, लेकिन जैसे ही आपने लाइट का स्विच ऑन किया, अंधकार रहता है। आप कौन हैं? ज्योति। हम ज्योति की संतान हैं। हमारी बहन अभी पूछ रही थी कि हमको दिया जलाना चाहिए। दिया किसको दिया जला रहे हैं आप? किसको दिखा रहे हैं दिया? वो तो ज्योति है। वो खुद कहता है मैं जगत की ज्योति हूं। क्या हम उसको ज्योति दिखाएंगे? बनावटी ज्योति जो कुछ ही पलों में बुझने वाली है। बहुत से लोग हैं जिनके घर में आप शाम को छह बजे जाइए, लाइट जलाइए, वो लाइट को नमस्कार करते हैं। अरे भैया, ये इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ने लाइट दी है, आप इसको नमन कर रहे हैं। आदत है, ऐसे रीति रिवाज है। किसको नमन कर रहे हैं? लाइट को। वो जो प्रकाश है जो परमेश्वर लेके आया यीशु मसीह के द्वारा, वो कभी बुझता नहीं है। वो अनंत काल के लिए ज्योति है। अनंत काल के लिए वो ज्योति है। लोग सूरज को नमस्कार करते हैं, पाप है। सूरज दिन की रोशनी के लिए परमेश्वर ने बनाया है, रात की रोशनी के लिए चांद बनाया है। आप सूरज को नमन करके परमेश्वर के विरुद्ध काम कर रहे हैं।
इस तरीके से हवा बनाई है। हवा किसने बनाई है? ताकि आपको ऑक्सीजन मिली, तो फिर सुबह शाम तक आपको हवा के सामने हाथ जोड़ के खड़े रहना चाहिए, हवा जी नमस्ते, हवा जी नमस्ते। है? खुशबू बनाई है आपके लिए, फूल बनाए हैं, जितने भी फल बनाए हैं किसने बनाए हैं? कोई आज तक साइंस दूसरा फल बना सकी है? बड़ी बड़ी बातें करते हैं साइंस साइंटिस्ट, कोई दूसरा फल बना सकते हैं? परमेश्वर ने सारे फल बनाए, उसमें स्वाद दिया और वो स्वाद आपको भी उस स्वाद के अनुसार बनाया। कोई फल आपको अच्छा बुरा लगता है क्योंकि आपको वैसा स्वाद दिया है उसने। आपकी ऐसे संरचना की है कि आपको ऐसा स्वाद दिया है कि हर पल आपको मीठा लगता है। किसने बनाया? तो फिर तो हर फल को भी नमस्कार करिए, नमस्कार अमरूद जी नमस्कार, तरबूज जी नमस्कार। अरे मेरे भाई, हमें झुकना सिर्फ उसके सामने है जिसने जगत को रचा है, जिसने धरती और आकाश को बनाया है, जिसने हमें रचा है। हर एक के सामने नहीं झुकना हमें। अगर हम हर एक के सामने झुकते हैं तो हम उसकी तौहीन करते हैं। गलत बात है। समझिए, प्रार्थना करना, पूजा करना, समझिए। लोग फूल की डाली में से फूल तोड़कर प्रभु को चढ़ाते हैं। उसने कहा है कहीं? कोई भी हिंदुओं का ग्रंथ मुझे लिखा दीजिए, दिखा दीजिए जहां पर उसने कहा है फूल तोड़कर मुझे चढ़ाओ। उसने फूल बनाए हैं ताकि वो आपको खुशबू दें, आपकी आंखों में एक जीवन मिले। आप फूल तोड़कर उसकी खुशबू को मार देते हैं और प्रभु को चढ़ा देते हैं। प्रभु कहता है तेरे अंदर जो गलत चीजें हैं उनको चढ़ा, तेरे अंदर जो स्वार्थ है उसको चढ़ा, जो तेरे अंदर लालच है उसको चढ़ा। फूल को चढ़ा के क्या करेगा? फूल तो मैंने ही रचे हैं। क्या तू फूल में खुशबू डाल सकता है? तुझे तोड़ने का क्या हक है? आपको किसी की जान लेने का हक है? अगर आपको हत्या का हक नहीं है तो आपको फूल तोड़ने का भी हक नहीं है। आप अगर फूल तोड़ रहे हैं तो आप फूल की हत्या कर रहे हैं, आप हत्या कर रहे हैं, क्योंकि जैसे ही आप फूल तोड़ते हैं आप उसके अस्तित्व को खत्म कर देते हैं।
हेलो, परमेश्वर के प्रेम को समझना जरूरी है। वो कंगाल विधवा, उसने परमेश्वर के प्रेम को समझा, इसलिए उसके पास जो दो दमड़ी थी वो भी दे दी। Praise the Lord. परमेश्वर के प्रेम को समझिए। हमें परमेश्वर के प्रेम के साथ जीवन को जीना है। इसलिए Bible में लिखा हुआ है कि परमेश्वर प्रेम है। अगर अगर आप प्रेम में हैं तो परमेश्वर आप में है, अगर आप प्रेम में नहीं है तो परमेश्वर आप में नहीं है। इसलिए Bible कहती है कि कोई अगर आपके एक गाल पे थप्पड़ मारो तो दूसरा गाल आगे कर दो। लिखा है मत्ती पांच का अड़तीस में। क्यों? क्योंकि अपने अंदर से प्रेम मत जाने दो। चाहे तो एक थप्पड़ मार ले, दो मार ले, लेकिन मैं तुझे प्यार करता हूं। क्यों लिखा हुआ है कि जो तुमसे जो तुम्हें सताते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। क्या जब आप उनके लिए प्रार्थना करेंगे तो वो आपकी प्रार्थना सुन रहे हैं? लिखा हुआ है ना पांच का तैतालीस में, पांच का बयालीस पैंतालीस में देखो आप, मत्ती में क्या लिखा हुआ है। इस वचन को समझने की कोशिश है। चौवालीस पढ़ो।
परंतु मैं तुमसे ये कहता हूँ कि अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो।
हाँ, आमीन। सताने वालों के लिए प्रार्थना करो, इससे आपको क्या मिलेगा? कोई मुझे सता रहा है, किसने मेरी जमीन ले ली है, कोई मेरा हक मार रहा है, मेरे अंदर क्या हो रहा है? गुस्सा आ रहा है, क्योंकि मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूं। वो बहुत बड़ा आदमी है, वो बड़ा सेठ है, वो एम एल ए है, क्या भी हो, मुझे क्या आ रहा है? गुस्सा आ रहा है। मेरा गुस्सा घृणा में बदल रहा है कि नहीं यार, उस आदमी ने मेरा जमीन ले रहा है, वो धोखा दे रहा है, वो झूठ बोल रहा है लोगों को। मेरे अंदर क्या पैदा हो रहा है? गुस्सा, घृणा, और क्या निकल रहा है? प्रेम। आमीन। ये नहीं आप क्या खो रहे हैं? परमेश्वर को। क्या कहता है वचन? कि जो तुम्हें सताते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। आप उनके लिए प्रार्थना नहीं कर रहे हैं। जब आप प्रार्थना करके उन्हें माफ करते हैं कि पिता परमेश्वर, उस भाई ने मेरी जमीन ली, उस भाई ने मेरा धंधा लिया, उस भाई ने मुझे मारा कूटा, आपने उसने धोखा दिया, प्रभु मैं उन्हें माफ करता हूं, प्रभु उन्हें आशीष दे। Praise the Lord.
आप पता क्या कर रहे हैं? एक ही चीज में, एक ही बार में दो काम। आप उसके लिए भी प्रार्थना कर रहे हैं और अपने आप को घृणा से बचा रहे हैं। आपके अंदर नफरत ना आए, इसके लिए चाहता है परमेश्वर कि आप प्रार्थना करें अपने सताने वालों के लिए, क्योंकि आपका प्रेम बना रहे। इसलिए Bible कहती है, कोई आपको एक किलोमीटर चलने के लिए कहता है, दो किलोमीटर जाओ। आमीन। अपने अंदर नफरत मत आने दीजिए, क्योंकि अगर नफरत आई, घृणा से परमेश्वर नफरत करता है। नीति वचन छह का सत्रह, घृणा से परमेश्वर नफरत करता है। अगर आप किसी के संग घृणा करते हैं तो परमेश्वर का प्रेम आप में नहीं रहेगा, और अगर परमेश्वर का प्रेम आप में नहीं है तो परमेश्वर आप में नहीं है। आप सोचिए कि आपकी घृणा परमेश्वर से आपको दूर कर रही है। नीति वचन छह का, अर्थात घमंड से चढ़ी हुई आंखें, झूठ बोलने वाली जीभ और निर्दोष का लहू बहाने वाले हाथ। सोलह लिखो, सोलह, सोलहवां इसी का पहला।
छह वस्तुओं से यहोवा बैर रखता है, वरन सात है जिनसे उसको घृणा है।
हाँ हाँ, घमंड से चढ़ी हुई आंखें। परमेश्वर घृणा नहीं चाहता है। नो, अगर आप घमंड करते हैं, मैं हूं, मैंने अपना बिजनेस बनाया, आज जो भी कुछ हूं अपने बलबूते पर हूं। नहीं, आज मैंने कलीसिया में इतना दशांश दिया, ये जो बिल्डिंग बनाई है इसमें मैंने दिया पैसा। घमंड नहीं करना, हम कुछ नहीं दे सकते, हमें परमेश्वर ने दिया है तो हम दे रहे हैं। Bible क्या सिखाती है? Bible बताती है। Bible में परमेश्वर ने हमें क्यों छुटकारा दिया है? Bible ने परमेश्वर ने हमें क्यों चुना है? Bible में परमेश्वर ने हमें क्यों पापों से मुक्त किया है? ताकि हम दूसरे लोगों के लिए आशीष का कारण बने। हमें लोगों के लिए आशीष का कारण बनना है, हम किसी के काम आए। Praise the Lord. क्योंकि परमेश्वर प्रेम है, हमारे अंदर से प्रेम नहीं निकलना चाहिए। आमीन। इसलिए परमेश्वर का प्रेम हम में बना रहे, इस चीज के लिए आप सतर्क रहें।
हम कोई भी ऐसा काम ना करें, हमारा कोई भी ऐसा एक्शन ना हो, हमारा कोई भी ऐसे ही विचार ना आए जो हमें परमेश्वर से दूर कर दे, जो परमेश्वर का प्रेम हमारे अंदर से निकाल दे। Praise the Lord. Hello, समझे आज का वचन? हाँ के ना? Praise the Lord. कितनों को आशीष मिली है? और सामने वाले जो YouTube पे देख रहे हैं, अगर आपको आशीष मिली है तो नीचे लिखिए, नीचे लिखिए कमेंट बॉक्स में कि मुझे आशीष मिली है, और धन्यवाद दीजिए परमेश्वर का।